जोहार नमस्कार। सुदेश महतो आजसू पार्टी के सुप्रीमो अभी तक दूसरी सीट की घोषणा नहीं कर सके। या तो सिल्ली विधानसभा क्षेत्र से ही प्रत्याशी बने रहेंगे और जैसा कि सिल्ली विधानसभा क्षेत्र में झारखंड लोकतांत्रिक क्रांतिकारी मोर्चा के प्रत्याशी देवेंद्र नाथ महतो की चुनौती झेलेंगे और दूसरी तरफ झारखंड मुक्ति मोर्चा के नए प्रत्याशी जो होंगे, पहले वो दूसरी पार्टी में थे, यानी उनकी अपनी पार्टी थी खतियानी झारखंडी पार्टी, वो शामिल हो गए हैं हेमंत सोरेन की पार्टी में, तो वहाँ से उनकी दावेदारी है सिल्ली से। तो दो जो प्रत्याशी हैं उनकी तरफ से चुनौती झेलेंगे और दूसरी सीट अभी तक उन्होंने घोषणा नहीं की है, जबकि झारखंड लोकतांत्रिक क्रांतिकारी मोर्चा के अध्यक्ष जयराम महतो ने बेरमो से दूसरी सीट की घोषणा कर दी है। तो लगता है कि सुदेश महतो कहीं न कहीं कई मोर्चे पर जयराम महतो से पिछड़ते हुए देखे जा रहे हैं, चाहे वो प्रत्याशियों के नाम की घोषणा में हो, चाहे सीट शेयरिंग में हो, चाहे जो है दूसरी सीट की घोषणा में हो। ये क्यों ऐसा हो रहा है यह तो सुदेश महतो भली भांति बताएंगे, क्योंकि जिस तरह से उनको सीट भी दी गई, जैसा कि उनकी मांग थी पंद्रह सीट के आसपास, लेकिन भाजपा ने उन्हें सिर्फ दस सीट दी है। कुछ सीटों पर अभी तक जो है वो घोषणा नहीं हुई है, न भाजपा ने वहां से प्रत्याशी उतारे हैं, न सुदेश महतो अभी तक कोई पत्ता खोल रहे हैं। और इस बीच जो है वो केंद्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा से या फिर केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह जी से संपर्क बनाए हुए हैं। और झारखंड के जो दो प्रभारी हैं, एक शिवराज सिंह चौहान है, एक सह प्रभारी हिमंतो विश्व शर्मा जो कि असम के मुख्यमंत्री हैं। लेकिन कहीं ना कहीं लग रहा है कि खींचतान है, कहीं ना कहीं असहमति है, कहीं ना कहीं भाजपा जो है बढ़त के साथ जो है दबदबा बनाए रखना चाहती है। सुदेश महतो को उनके जिस किसी क्षमता के अनुसार आगे बढ़ने नहीं देना चाहती है, क्योंकि जानती है कि शायद सीट देने से वो सुदेश महतो की हार हो सकती है। इसलिए जो है भाजपा अपने पक्ष में जिस तरह से मेहनत कर रही है, तो उसे लग रहा है कि अपने पक्ष में अगर वो सीट रखे तो शायद उसकी जीत हो सकती है, क्योंकि जिस तरह से जयराम महतो के पदार्पण और उभार और नए सिरे से जनाधार बनने के बाद सुदेश महतो काफ़ी प्रभावित बताए जा रहे हैं। सुदेश महतो पर ही काफ़ी प्रभाव हुआ और गिरिडीह संसदीय चुनाव में इसका असर भी देखा गया, प्रभाव भी देखा गया कि उनके जो सांसद हैं वो काफ़ी पिछड़ते हुए नजर आए। तो सुदेश महतो दूसरी सीट की घोषणा करेंगे कि नहीं, यह भी देखने वाली बात होगी। और यदि सिल्ली से ही वो सिर्फ विधानसभा चुनाव लड़ते हैं तो संभव है कि उनके लिए कोई ना कोई परेशानी हो सकती है, अगर क्योंकि देवेंद्रनाथ महतो भी काफ़ी एकदम जोश और खरोश के साथ जो है वहाँ मैदान में प्रचार कर रहे हैं, चुनावी प्रचार कर रहे हैं, जनसंपर्क अभियान चला रहे हैं। और अमित महतो चूँकि एक सत्ता वाली पार्टी है, आंदोलन वाली पार्टी भी कह सकते हैं, क्योंकि झारखंड मुक्ति मोर्चा का कहीं ना कहीं झारखंड के आंदोलन में उसका एक योगदान रहा है, तो उस पार्टी से हैं तो अमित महतो को जो है उसका लाभ मिलेगा, क्योंकि वो झामुमो से हैं और पहली बार विधायक भी बने थे दो हज़ार जो चौदह में, तो झामुमो से ही बने थे। बाद में उनकी पत्नी जो है वो उपचुनाव में विजय हुई थी। तो इस तरह से उनके लिए मा एकमात्र पार्टी ही सहारा है, जबकि जयराम महतो की पार्टी के जो वरीय उपाध्यक्ष हैं देवेंद्रनाथ महतो, वो अपनी ज़मीन तैयार कर रहे हैं, सख्त बना रहे हैं, लगातार अरसे से जो है वो आंदोलन कर रहे हैं, जनसंपर्क चला रहे हैं, पदयात्रा कर रहे हैं, झारखंड नवनिर्माण न्याय पदयात्रा, तो कई तरह की उनकी जो है वो वहाँ पर जो है प्रोग्राम चल रहे हैं, कार्यक्रम हो रहे हैं और उसमें लोगों की, स्थानीय लोगों की सहभागिता भी देखी जा रही है। तो इस आधार पर सुदेश महतो ऐसा तो करते हुए नहीं देखे जा रहे हैं कि एक सीट से ही चुनाव लड़ें, क्योंकि अगर वहाँ पर दबिश है, दबाव है, तो कहीं ना कहीं उनको डर होगा ही कि अगर एक ही सीट से चुनाव लड़ें तो संभव है कि उनकी लिए एक मुश्किल पैदा हो सकती है। और इस नाते जो है वो बराबर यह चर्चा में पिछले कुछ महीने से रहा, कम से कम कुछ दिनों से तो कुछ ज़्यादा रहा, कुछ दिनों से कि दो सीट से सुदेश महतो कहीं ना कहीं इसके संकेत मिलते रहे कि दो सीट से चुनाव लड़ सकते हैं, या तो फिर टुंडी हो सकता है, या फिर मांडू हो सकता है, या फिर इसी तरह के जो है वो विधानसभा क्षेत्र हो सकते हैं। तो अब देखना है कि सुदेश महतो कब पत्ता खोलते हैं, क्योंकि दिन बहुत कम रह गए हैं, एक महीना से भी कम अब नतीजे के दिन हैं। तो ऐसे में ठीक है कि नाम नामांकन की प्रक्रिया जारी है, नामांकन शुरू हो रहे हैं और कई प्रत्याशी अब तक जो है वो नामांकन कर चुके हैं। तो उस तरह से जो है वो सुदेश महतो कब जो है वो करेंगे, क्योंकि दूसरे फे, फ़ेज़ में वहाँ चुनाव है सिल्ली में। तो इस नाते देखना है और अगर इधर जो है वो दूसरी सीट की घोषणा अगर नहीं करते हैं तो समझा जाएगा कि सिल्ली में ही वो रहेंगे। और एक यह भी बात है कि सिल्ली के तमाम जनता यह भी पूछ रही है कि क्या सुदेश महतो को सिल्ली वासियों पर भरोसा नहीं रहा और क्या उनको हार का डर सता रहा है, इसलिए दूसरी सीट की खोज कर रहे हैं। तो कई तरह की बातें कही जा रही हैं और सुदेश महतो कहीं ना कहीं उनके चेहरे से चिंता का भाव झलक भी रहा है, क्योंकि दोनों प्रत्याशी जो चुनौती देने वाले हैं, चाहे वो झारखंड लोकतांत्रिक क्रांतिकारी मोर्चा के जे एल के एम के हों, चाहे झारखंड मुक्ति मोर्चा के हों, तो ये दोनों प्रत्याशी काफ़ी जो है वो एक तरह से जनाधार वाले हैं। कहीं ना कहीं अमित महतो की अपनी पार्टी का तो कोई जनाधार उस रूप में नहीं था, लेकिन जैसे ही वो झामुमो में आ गए, झारखंड मुक्ति मोर्चा में आ गए, तो उनका कद एक तरह से प्रत्याशी के तौर पर अचानक बढ़ गया और वो जो है वो एक सत्ता वाली पार्टी के प्रत्याशी के तौर पर मैदान में उतरेंगे। तो उनके पास भी कहने के लिए बहुत कुछ है। जिस तरह से देवेंद्रनाथ महतो के पास इन, चाहे वो अमित महतो हों चाहे सुदेश महतो की विफलताओं को गिनाने के लिए बहुत कुछ है और बहुत कुछ बता भी रहे हैं देवेंद्रनाथ महतो अपने प्रचार के दौरान। तो इससे अब सुदेश महतो सभी कामों में कम से कम जयराम महतो से पिछड़ते हुए देखे जा रहे हैं। यह सही है कि जयराम महतो एक तरह से अकेला चुनाव लड़ रहे हैं, इसलिए उनके पास पूरी आज़ादी है और सुदेश महतो के पास कहीं ना कहीं वो एनडीए के घटक दल हैं, तो उसमें उनको जो सहमति के आधार पर सीट दी जाएगी तो उसी के आधार पर वो प्रत्याशी के नाम की घोषणा करेंगे, चुनाव लड़ेंगे और उनका दबाव किसी रूप में काम नहीं कर रहा है, नहीं चल रहा है, नहीं देखा जा रहा है। बार बार की मुलाकात का भी असर यह हुआ कि उनको अभी तक सिर्फ दस सीट दी गई है, एक सीट पर कहीं ना कहीं कहा गया था कि उनको दी जा सकती है, तो उस पर भी कहीं ना कहीं खींचतान जारी है। तो सुदेश महतो कहीं ना कहीं लग रहा है कि वो अपने पिच पर जिस तरह से पिछड़ते हुए जा रहे हैं, तो कहीं ना कहीं यह जो है वो जयराम महतो से उनका पिछड़ना एक तरह से कहा जा सकता है कि जनाधार में कमी का क्या असर होता है कि आपका घटक दल भी आपको जो है कहीं महत्व नहीं देता है और दूसरी पार्टी के नेतागण क्या महत्व देंगे, और जयराम महतो की पार्टी और जयराम महतो खुद तो बहुत महत्व दे भी नहीं रहे हैं सुदेश महतो को और उनकी पार्टी को, क्योंकि उनके भी कई तरह के सुदेश महतो और उनकी पार्टी पर आरोप है। तो इसके आधार पर अब कहा जा सकता है कि सुदेश महतो या तो फिर सिल्ली से ही चुनाव लड़ें और जो हो उसको फेस करें, और दूसरी बात कि अगर दूसरी सीट की अगर घोषणा करेंगे तो दिन बहुत कम रह जाएंगे और ऐसे में वहाँ के जो वोटर होंगे उनको किस रूप में अपना नेता मानेंगे और किस रूप में उनके पक्ष में अपना मतदान करेंगे, यह दोनों जो है काफ़ी संदेहास्पद है, क्योंकि इतनी जल्दी वोटर कम से कम किसी को अपना नेता और विधायक बनने को तैयार नहीं होते हैं। और इस नाते भी कि कम से कम जनता जो है बराबर छली जाती रही है, इसलिए किसी पर भी तुरंत और जल्दी में स्वीकार कर लेना मुश्किल है। इसलिए सुदेश महतो के लिए दूसरी सीट की घोषणा अब तक न होना, यह उनके लिए तो एक कहीं ना कहीं कोई परेशानी ज़रूर बता रही है, दिखा रही है। और पार्टी, आजसू पार्टी के लिए अगर सिल्ली से ही अगर रहते हैं, चुनाव लड़ते हैं, कहीं कुछ वहाँ परेशानी पैदा होती है, हार का डर है, तो यह डर भी काफ़ी बड़ा है और छोटा नहीं है और इसको उसी रूप में देखा जाना चाहिए। जोहार, नमस्कार।